दूंगा। उन्होंने manish sisodia को उठा के जेल में डाल दिया। उनको लगा manish sisodia को जेल में डालने से शिक्षा के काम रुक जाएंगे। उन्होंने सत्येंद्र जैन को उठा के जेल में डाल दिया। उनको लगा सत्येंद्र जैन को जेल में डालने से मोहल्ला क्लिनिक बंद हो जाएंगे, अस्पताल बंद हो जाएंगे। मैं प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहता हूं, हमारे पास एक manish sisodia नहीं है, हमारे पास 100 manish sisodia हैं। हमारे पास एक सत्येंद्र जैन नहीं है, हमारे पास 100 सत्येंद्र जैन हैं। आप एक को जेल में डालोगे, हमारा दूसरा।
नमस्कार, spn9news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। manish sisodia दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री अब ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का रुख करने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट का रुख करने की बात अरविंद केजरीवाल और तमाम आम आदमी पार्टी के मंत्री करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें, दिल्ली की हाई कोर्ट में manish sisodia को लेकर लगातार सुनवाई होती हुई नजर आ रही थी। सुनवाई के दौरान यहां पर manish sisodia को राहत मिलने की बजाय उन पर पेच कसता हुआ ही जा रहा था। अब ऐसे में बात की जाए manish sisodia की, तो यहाँ पर अब सुप्रीम कोर्ट का सीधे तौर पर रुख करने की बात करते हैं। यहाँ पर नई शराब नीति को लेकर, शराब घोटाले को लेकर manish sisodia पर जो ईडी सीबीआई की कार्यवाही बिठाई गई थी और जो पांच शीट चार शीट में manish sisodia का नाम देखा गया था, अब इसी को चुनौती देते हुए manish sisodia ने साफ कह दिया था कि अब मैं सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट का रुख करता हुआ नजर आऊंगा, क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट से तो मुझे इंसाफ नहीं मिला। चाहे मैंने अपनी बीमार पत्नी को लेकर जिक्र किया तब भी मुझे राहत नहीं मिली, तब भी मुझे जमानत नहीं दी गई। यहाँ पर आम आदमी पार्टी ने कई सबूत पेश किए कि ईडी उनके खिलाफ साजिश रचती हुई नजर आ रही है। ईडी सीबीआई के पास कोई भी सबूत हाथ नहीं लगे हैं, उसके बावजूद यहाँ पर manish sisodia को फंसाया जा रहा है। तो यहाँ पर कोर्ट में फिर भी यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की जीत होती हुई नजर आती है, क्योंकि तमाम झूठे सबूत यहाँ पर ईडी सीबीआई कोर्ट में पेश करती है और चार्जशीट में उनका नाम दाखिल करती है और इसी वजह से manish sisodia यहाँ पर बुरी तरह से फंस जाते हैं और यहाँ पर उनकी राहत याचिका, जमानत याचिका को पूरी तरह से खारिज कर दिया जाता है। अब ऐसे में manish sisodia के पास एक आखिरी ऑप्शन बचता है कि वो सुप्रीम कोर्ट का सीधे तौर पर रुख कर दे। सुप्रीम कोर्ट में अब याचिका दाखिल करने की बात manish sisodia करते हुए नजर आ रहे हैं। ये दिन और समय तय नहीं किया गया कि आखिरकार वो कब जाएंगे, लेकिन यहाँ पर उनके वकील की तरफ से साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि तमाम सबूत अब बरामद किए जा रहे हैं। उनके जो वकील हैं वो तमाम सबूतों को लेकर अब सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट का रुख करने वाले हैं। अब ऐसे में manish sisodia को बचाते हुए अरविंद केजरीवाल भी बखूबी मैदान में उतर चुके हैं।
अरविंद केजरीवाल का जिक्र किया जाए तो रामलीला मैदान में मोदी सरकार के अध्यादेश के खिलाफ यहाँ पर हल्ला बोलते हुए नजर आए और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल के अधिकारों को लेकर साफ तौर पर अरविंद केजरीवाल को राहत दी थी, अब उसी पर मोदी सरकार ने रोक लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती दे दी। अब इसी फैसले को चुनौती भरा लेते हुए यहाँ पर अरविंद केजरीवाल रामलीला मैदान में उतर जाते हैं और साफ तौर पर बोलते हुए नजर आते हैं कि जब जब यहाँ पर मैंने काम किया है और मेरे काम को रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई ना कोई साजिश रचते हुए नजर आते हैं। हमारे राज्य की शिक्षा व्यवस्था इतनी बेहतर थी कि शिक्षा मॉडल को अन्य राज्यों के मुख्यमंत्री अपनाते हुए नजर आए थे, लेकिन यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वो भी बर्दाश्त नहीं हुआ और सीधे तौर पर शिक्षा मॉडल पर निशाना साधते हुए manish sisodia जो शिक्षा मंत्री थे उन्हें तिहाड़ जेल में भेज दिया जाता है ताकि यहाँ पर शिक्षा से जुड़े मुद्दों पर काम रुक जाए और यहाँ पर manish sisodia की वजह से शिक्षा बेहाल हो जाए, बदहाल स्थिति में चली जाए। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर पर कह दिया, आप एक मनीष सिसोदिया को जेल में डालेंगे, लेकिन हमारे पास सौ ऐसे manish sisodia हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधी टक्कर देते हुए नजर आते हैं। क्या कुछ कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल, देखिए इस रिपोर्ट में।
बारह साल गुजरात के मुख्यमंत्री रहे, पिछले नौ साल से देश के प्रधानमंत्री हैं। इक्कीस साल हो गए मोदी जी को राज करते करते, इक्कीस साल। दो हज़ार पंद्रह में मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री बना, मेरे को आठ साल हो गए दिल्ली पे राज करते करते। आज मैं चैलेंज करता हूं और देश की जनता को अपील करता हूं, मोदी जी के इक्कीस साल, मेरे आठ साल, दोनों के देख लो किसने ज्यादा काम किया। केजरीवाल ने ज्यादा काम करा, केजरीवाल ने आठ साल में ज्यादा काम करा कि मोदी जी ने इक्कीस साल में ज्यादा काम करा। अरे इनसे काम तो होता नहीं है, देश के अंदर जो अच्छा काम करता है उसको रोकने की कोशिश करते हैं। ये आज दिल्ली के सारे अच्छे काम रोकना चाहते हैं। मोदी जी के पास तो फुल पावर थी इक्कीस साल, मेरे को तो इन्होंने काम भी नहीं करने दिए, हर काम में टांग अड़ाया, फिर भी मेरे आठ साल उठा के देख लो, कितने स्कूल बनवा दिए, कितने अस्पताल बनवा दिए, लोगों का इलाज मुफ्त कर दिया, लोगों के बच्चों को पढ़ाई दे रहे हैं अच्छी, बिजली मुफ्त कर दी। मैंने बिजली मुफ्त करी। मोदी जी कह रहे हैं फ्री की रेवड़ी बांट रहा है। अरे गरीबों के हाथ में अगर चार रेवड़ी रख दी तो कौन सा बुरा हो गया? मोदी जी आपने तो रेवड़ी नहीं, पूरा का पूरा रेवड़ा उठा के अपने दोस्त को दे दिया।
पूरा का पूरा देश उठा के अपने दोस्त को दे दिया, पूरा की पूरी केंद्र सरकार उठा के अपने दोस्त को फ्री में दे दी। मैंने तो चार चार रेवड़ी रखी थी एक एक हाथ में, गरीबों के हाथ में, आपने तो रेवड़ा ही उठा के दे दिया सारा का सारा। अब लोग प्रधानमंत्री जी से पूछने लगे हैं कि केजरीवाल ने इतने स्कूल बना दिया, आपने क्या किया? उनके पास कोई जवाब नहीं है। अभी पिछले साल मैं गुजरात का चुनाव लड़ने गया, वहां पे हर आदमी, गुजरात के हर आदमी के मुंह पे था, अरविंद जी आपने स्कूल इतने अच्छे कर दिए, आपने दिल्ली में स्कूल बच्चों की शिक्षा इतनी अच्छी कर दी। तो एक दिन प्रधानमंत्री जी ने सोचा कि मैं भी जाके स्कूल में फोटो खिंचवाऊंगा। पूरे गुजरात में ढूंढने से उनको एक स्कूल नहीं मिला जिसमें मोदी जी फोटो खिंचवा ले। एक स्कूल, तीस साल से गुजरात में बीजेपी की सरकार है, एक स्कूल नहीं मिला। इनको एक स्टूडियो के अंदर टेंट लगा के एक क्लास, फर्जी क्लास बनानी पड़ी। दस बच्चे बुलाए, डेस्क लगाए, वहां पे मोदी जी एक बच्चे के साथ बैठे और उन्होंने फोटो खिंचवाई। अब लोग प्रधानमंत्री जी से पूछने लगे कि केजरीवाल ने इतना काम कर दिया, आपका काम कहां है? तो अब मोदी जी ने तय किया मैं केजरीवाल को काम नहीं करने दूंगा। उन्होंने मनीष सिसोदिया को उठा के जेल में डाल दिया। उनको लगा मनीष सिसोदिया को जेल में डालने से शिक्षा के काम रुक जाएंगे। उन्होंने सत्येंद्र जैन को उठा के जेल में डाल दिया। उनको लगा सत्येंद्र जैन को जेल में डालने से मोहल्ला क्लिनिक बंद हो जाएंगे, अस्पताल बंद हो जाएंगे। मैं प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहता हूं, हमारे पास एक मनीष सिसोदिया नहीं है, हमारे पास सौ मनीष सिसोदिया हैं। हमारे पास एक सत्येंद्र जैन नहीं है, हमारे पास सौ सत्येंद्र जैन हैं। आप एक को जेल में डालोगे, हमारा दूसरा आ जाएगा काम करने के लिए, काम नहीं रुकेगा दोस्त। जब इनको जेल में डालने से काम नहीं चला तो अब ये ऑर्डिनेंस लेके आए हैं और ऑर्डिनेंस से ये सारा काम रोकना चाहते हैं दोस्तों। आज दिल्ली के लोग मुसीबत में हैं। दिल्ली के लोगों के ऊपर यह अध्यादेश थोपा जा रहा है। आपने पिछली बार सात एमपी को वोट दिया था, कहां है वो सातों के सातों? अपने घर में दुबक के बैठे हैं। वो बीजेपी के गुलाम है, वो आपके नहीं है, आपके सगे नहीं है, वो बीजेपी के गुलाम है। आपको कल को मुसीबत आती है तो केवल आपका बेटा, आपका भाई केजरीवाल आपके साथ खड़ा है, वो कभी खड़े नहीं होंगे दोस्तों।
अरविंद केजरीवाल ने साफ शब्दों में यही कह दिया है कि मनीष सिसोदिया को आप ज्यादा दिनों तक जेल में बैठाकर नहीं रख सकते हैं। अब यहाँ पर मनीष सिसोदिया जेल से रिहा भी होंगे और सुप्रीम कोर्ट उनके हक में फैसला भी सुनाएगा, क्योंकि नई शराब नीति यहाँ जनता को धोखे में डालने के लिए नहीं लाई गई थी, यहाँ पर लाई गई थी ताकि पैसे हों और उन पैसों का इस्तेमाल यहाँ पर दिल्ली के और कामों में लगाया जा सके। लेकिन यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने शराब नीति को लेकर कई घोटाले यहाँ पर पेश कर दिए। अब इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कि क्या वाकई यहाँ पर मनीष सिसोदिया जेल से रिहा हो पाएंगे? सुप्रीम कोर्ट का रुख करने की बात की जा रही है। अगर सुप्रीम कोर्ट का रुख मनीष सिसोदिया करते हैं तो क्या वहां पर जज उनको लेकर फैसला जो सुनाएंगे वो जमानत का होगा, उन्हें राहत देने का होगा, या फिर दिल्ली हाई कोर्ट की तरह सुप्रीम कोर्ट में भी मनीष सिसोदिया का पेच फंसता हुआ नजर आएगा? क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।